इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ITR 4 filing के बारे में फॉर the assessment year 24 और 25 की। अगर आप एक बिजनेस पर्सन है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, तो न्यू टैक्स रिजीम या फिर ओल्ड टैक्स रिजीम दोनों के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको अपनी इनकम टैक्स रिटर्न यहाँ पे फाइल करनी है। प्लस यहाँ पे अगर आप ऑप्ट आउट करना चाहते हैं तो एक एडिशनल फॉर्म होता है फॉर्म टेन आई ई करके, वो आपको कैसे फाइल करना होता है, फाइल करने से पहले क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए, तो भाई ये सारी जानकारी मिलने वाली है आपको एक ही वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ पूरा वीडियो यहाँ पे ज़रूर देखिएगा। साथ में मैं बताना चाहूँगा, अगर आप एक एक्सपर्ट के थ्रू आईटीआर फाइलिंग कराना चाहते हैं बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर, या अगर आप हमसे सीखना भी चाहते हैं तो सपोर्टेड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। पहली चीज़ ये, अभी जस्ट आईटीआर फाइलिंग स्टार्ट हुई है, तो अगर आपका यहाँ पे जो है किसी भी तरह से टीडीएस कटा हुआ है तो आपको मई तक यहाँ पे वेट करना होगा ताकि आपका टीडीएस वगैरह एआईएस और टीआईएस के अंदर अपडेट हो जाए, उसके बाद में ही आईटीआर फाइल करना। सेकेंड थिंग ये, आप यहाँ पे जो है बाय डिफॉल्ट जो है न्यू टैक्स रिजीम के अंदर फॉल करने वाले हैं, तो पहले से आपको मालूम होना चाहिए कि मेरी इतनी इनकम है और मेरे लिए क्या न्यू टैक्स रिजीम ज़्यादा बेनिफिशियल है या फिर ओल्ड टैक्स रिजीम। अब ये पता करना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो सकता है, लेकिन हम लोगों ने आपके लिए एक टैक्स कैलकुलेटर भी यहाँ पे बना रखा है, जिसके अंदर आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली अपनी इनकम डालनी है, बिजनेस की इनकम डालनी है, और ये आपको बता देगा कि आपके लिए कौन सी रिजीम ज़्यादा बेटर है। यहाँ पे आप लोगों को एक प्रो टिप देना चाहूँगा, जहाँ तक हो सके आप न्यू टैक्स रिजीम ही यहाँ पे चूज कीजिए, क्योंकि अगर आपको ऑप्ट आउट करना है तो फॉर्म टेन आई ई ए आपको फाइल करना पड़ेगा और ये मौका सिर्फ लाइफ में आपको एक ही बार मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको पहले बताता हूँ कि फॉर्म टेन आई ई ए कैसे फाइल करना है अगर आप न्यू टैक्स रिजीम को ऑप्ट आउट करना चाहते हैं, क्योंकि ओल्ड टैक्स रिजीम में आपको कई सारी डिडक्शन मिल जाती है। तो ऑप्ट आउट करने के लिए सबसे पहले फाइलिंग करने से पहले ई फाइल सेक्शन में जाना है, यहाँ आपको मिलता है income tax form, file income tax form पे आपको क्लिक करना है। ऊपर ही ऊपर देखेंगे फॉर्म टेन आई ई ए आपको मिल जाता है, फाइल now button के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपका आ जाता है असेसमेंट ईयर, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आप यहाँ पे विड्रॉल कर रहे हैं न्यू टैक्स रिजीम को, यानी कि ऑप्ट आउट कर रहे हैं। तो भाई यहाँ पे सबसे पहले पूछेगा क्या आपकी बिजनेस या प्रोफेशन से इनकम है, अगर आप नो करेंगे तो इस फॉर्म को आप फाइल नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको करना है यस। उसके बाद में पूछेगा कि आप आईटीआर फाइलिंग की आपकी लास्ट ड्यू डेट क्या है। देखिए अगर आप एक नॉर्मल ITR 4 फाइल कर रहे हैं यहाँ पे, तो उस केस में आपके लिए ड्यू डेट 31 जुलाई रहने वाली है। लेकिन अगर ऑडिट वाला केस है आईटीआर 3 अगर आप फाइल कर रहे हैं, उसके अंदर अगर आप ऑप्ट आउट कर रहे हैं तो आपके लिए जो ड्यू डेट है वो 31 अक्टूबर रहेगी। तो जैसे यहाँ पे आप सेलेक्ट करके कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपको एक तरह से कंफर्मेशन मांगने वाला है, और जैसे आप इनको सबमिट करते हैं तो आपका एक एक्नॉलेजमेंट नंबर जनरेट हो जाता है। और यहाँ पे एक और चीज बताना चाहूंगा, एक बार अगर आपने फॉर्म भर दिया तो यहाँ पे आप उसको विड्रॉल नहीं कर पाएंगे, यानी अगर आप वापस जो है न्यू टैक्स रिजीम के अंदर जाना चाहते हैं तो ये फिर पॉसिबल नहीं हो पाएगा अगर आपने एक बार ऑप्ट आउट कर लिया तो। अब चलिए बात करते हैं कि भाई आईटीआर कैसे यहाँ पे फाइल करनी है। तो यहाँ पे जाना है आपको ई फाइल सेक्शन के अंदर, यहाँ पे आपको मिल जाएगा फाइल इनकम टैक्स रिटर्न।
सबसे पहले आपको चूज करना है असेसमेंट ईयर 24 और 25। यहाँ पे आपको दोनों मोड मिल जाएंगे। ऑनलाइन मोड हम लोग सेलेक्ट करेंगे। कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको करनी है स्टार्ट न्यू फाइलिंग। यहाँ पे आपको अपना स्टेटस इंडिविजुअल रखना है। कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे ITR 1, 2 और 4 फॉर्म। तो यहाँ पे आपको ITR 4 select करना है। प्रोसेस विद ITR 4 button के ऊपर क्लिक करना है। Let's get started button के ऊपर क्लिक करना है। ये आपसे पूछेगा क्यों फाइल करना चाहते हो, सिंपली अदर ऑप्शन को चूज आउट कर लीजिए। कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आपके सारे जो है शेड्यूल खुल जाते हैं, जिसमें आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन, आपके total income, disclosure, tax deduction, सब कुछ यहाँ पे आपको दिखने वाला है और एक एक करके हम लोग वेरीफाई करेंगे। तो भाई सबसे पहले शुरुआत करते हैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन के साथ में। तो यहाँ पे पूछेगा आपसे नेचर ऑफ the employment. अगर आप एक सैलरी वाले गवर्नमेंट एम्प्लॉइज है तो यहाँ पे आपके लिए दोनों ऑप्शन मिल जाएंगे, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट। पेंशनर के लिए भी ऑप्शन दिया गया है। अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड बंदे तो यहाँ पे आपको अदर का ऑप्शन मिल जाएगा। फाइलिंग सेक्शन आपको 139 सबसेक्शन 1 रखना है हमेशा। थोड़ा सा अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आ जाता है हमारा मेन ऑप्शन, जिसके लिए हम लोगों ने फॉर्म 10 IEA यहाँ पे फाइल किया था। तो देखिए ये वाला जो ऑप्शन है वो बेसिकली न्यू टैक्स रिजीम से ऑप्ट आउट करने का ऑप्शन है और ये बाय डिफॉल्ट यहाँ पे नो रहने वाला है। तो अगर आप न्यू टैक्स रिजीम को ही अडॉप्ट करना चाहते हैं तो इसके अंदर आपको कोई भी छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है, इसको हमेशा यहाँ पे नो रखिएगा। लेकिन लेट सपोज अगर आप ओल्ड टैक्स रिजीम को चूज करना चाहते हैं जहाँ पे आपको various kind of the deductions मिलती है, तो यहाँ पे आपको जो है यस बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको डालनी है डेट, यानी किस डेट को आपने ये फॉर्म फाइल किया हुआ है। और जैसे आप 10 IEA file कर दे तो आपको एक एक्नॉलेजमेंट नंबर मिलता है, वो एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ पे आपको इंसर्ट करना होगा। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको दोनों तरीके बताता हूँ। पहले हम लोग सिंपली न्यू टैक्स रिजीम को चूज कर लेते, उसके बाद में वापस बैक आके हम लोग ओल्ड टैक्स रिजीम के साथ में भी क्या क्या चेंजेस होते हैं वो देखेंगे। तो मैंने इसको यहाँ पे नो रखा है। फिर आपसे नीचे पूछेगा क्या कोई रिप्रेजेंटेटिव असेसी आपके बिहाफ पे फाइल कर रहा है, तो आपको यस और नो के अंदर जवाब देना है। नीचे आपकी बैंक डिटेल्स आ जाएगी, अगर नहीं है तो यहाँ पे ऐड करके आप अपना अकाउंट नंबर, IFSC code डाल के बैंक वैलिडेट करा सकते हैं। उसके बाद में आता है हमारा ग्रॉस टोटल इनकम, जिसके अंदर आपसे कई सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सभी को सिंपली तरीके से आपको जो है स्किप कर देना है। पहला यहाँ पे जो आपको शेड्यूल मिलेगा वो मिलेगा सैलरी का, सेकंड शेड्यूल आपको हाउस प्रॉपर्टी का मिलेगा, थर्ड आपको बिजनेस एंड प्रोफेशन का और लास्ट आपको income from the other sources का मिलेगा। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं हमारे main purpose business and profession से, क्योंकि उसी के लिए हम लोग ITR 4 file कर रहे हैं। यहाँ पे आपको ऐड डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको जो है तीन कॉलम मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे आपके जो दो कॉलम है वही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप एक बिजनेस रन कर रहे हैं तो आपके लिए बिजनेस वाला कॉलम एप्लीकेबल हो जाएगा। अगर आप एक प्रोफेशन के अंदर है, डॉक्टर है, चार्टर्ड अकाउंटेंट है, लॉयर है, सीए है या इंजीनियर है, कंसल्टेंसी, सॉफ्टवेयर कंसल्टेंसी वगैरह देते हैं, तो उसके लिए आपका प्रोफेशन वाला जो है कॉलम एप्लीकेबल हो जाएगा। अब इन सभी चीज़ों को फिलअप करने से पहले मेक श्योर कर लीजिएगा आपका AIS जो है अप टू डेट होना चाहिए। तो इसके लिए आपको AIS button के ऊपर यहाँ पे ऊपर जाकर क्लिक करना है और एक बार AIS check कर लेना है। यहाँ पे आपको AIS के अंदर एक टैक्स पेयर इंफॉर्मेशन समरी मिल जाएगी और इसके अंदर बाकायदा अगर आप GST return file करते हैं अपने बिजनेस की तो यहाँ पे आपको GST का टर्नओवर या अगर आपका TDS वगैरह कटा हुआ है तो आपको बिजनेस रिसिप्ट्स के नाम से यहाँ पे टोटल कितना अमाउंट है ये सब कुछ आपको दिखाने वाला है। तो देखिए अगर आपका यहाँ पे बिजनेस है तो यहाँ पे आपको कई सारे बिजनेस के कोड मिल जाएंगे। जैसे एग्जांपल के लिए अगर आपका कोई रिटेल का यहाँ पे बिजनेस है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारे रिटेल के यहाँ पे आपको बिजनेस के ऑप्शन दिए गए हैं, जिसके अंदर आप अपनी सर्विसेज वगैरह या आपका जो भी प्रोडक्ट वगैरह है उसका डिस्क्रिप्शन और आपका जो भी ट्रेड नेम है, जो भी फर्म का नाम है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद में जो बिजनेस होता है उसके ऊपर 44 एडी यहाँ पे एप्लीकेबल होता है, जिसके अंदर आपको अपना टर्नओवर बेसिकली डालना पड़ता है। टर्नओवर का मतलब होता है आपका पूरा 12 महीनों के अंदर जो सेल हुआ है अप्रैल से लेकर मार्च तक का, और ये दो फिगर्स के अंदर आपसे पूछेगा कि कैश के अंदर कितना हुआ है और डिजिटली कितना हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं डिजिटली जो आपके अकाउंट के अंदर सीधा जो क्रेडिट होता है, जो पूरा टोटल आपका टर्नओवर है वो सिंपली तरीके से यहाँ पे आपको एंटर करना है। मान लीजिए आपका जो टर्नओवर है 10 लाख का टोटल टर्नओवर है, जिसके अंदर 8 लाख आपका डिजिटल है, 2 लाख कैश के अंदर है। उसके बाद में नीचे यहाँ पे आपका 44 एडी सेक्शन होता है। तो होता क्या है, आपका जो डिजिटल टर्नओवर होगा उसके ऊपर मिनिमम आपको 6% का प्रॉफिट दिखाना पड़ता है। ध्यान रखिएगा ये मिनिमम है, मैक्सिमम आप कितना भी यहाँ पे दिखा सकते हैं। और एक्चुअल में जो आपको बिजनेस में प्रॉफिट हुआ है वो आप यहाँ पे दिखा सकते हैं कि अगर आपका 10 लाख का टर्नओवर है, let suppose अगर आपने 3 लाख का नेट प्रॉफिट हुआ है तो आप 3 लाख रुपए भी यहाँ पे दिखा सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए 2 लाख रुपए का नेट प्रॉफिट जो है मुझे यहाँ पे डिजिटल के अंदर हुआ है और 1 लाख रुपए का नेट प्रॉफिट मेरे को कैश के अंदर हुआ है। तो कैश के अंदर मिनिमम आपको 8% दिखाना पड़ता है, डिजिटल के अंदर मिनिमम आपको 6% दिखाना पड़ता है। यानी कि आप नीचे नहीं जा सकते, लेकिन आप ऊपर कितना भी जा सकते हैं। अगर आप नीचे जाना चाहते हैं तो फिर आपको I T R 3 file करनी पड़ेगी और उसके अंदर आपको टैक्स ऑडिट करवानी पड़ेगी। तो ये तो बात हो गई भाई हमारे बिजनेस वाले कॉलम की। वहीं पे अगर मैं प्रोफेशन वाले कॉलम की बात करूँ तो यहाँ पे भी सेम फंडा है, आपको अपने बिजनेस का कोड यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे आप मान लीजिए सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट यहाँ पे जो है प्रोवाइड करते हैं सर्विस, यहाँ पे भी आपको जो अपनी ग्रॉस रिसिप्ट दिखानी पड़ती है पूरे 12 महीने की, जो आपको डिजिटली कितनी रिसीव हुई है और कैश में कितनी रिसीव हुई है। लेकिन यहाँ पे 44 एडी की तरह 8% और 6% का फॉर्मूला नहीं चलता है। यहाँ पे मिनिमम आपको 50% का प्रॉफिट दिखाना पड़ता है। यानी अगर आपने 6 लाख की ग्रॉस रिसिप्ट दिखाई है तो उसके अगेंस्ट में मिनिमम 50% यानी कि 3 लाख रुपए का यहाँ पे नेट प्रॉफिट आपको दिखाना पड़ेगा। उसके नीचे जाना चाहते हो तो आपको टैक्स ऑडिट करानी पड़ेगी, ऊपर आप कितना भी जा सकते हो। तो भाई इस तरह से आपने 44 एडी जिसके अंदर आपका रिटेल, होलसेल और मैन्युफैक्चरिंग वाला टाइप वाला बिजनेस आ गया, ट्रेडिंग वाला बिजनेस आ गया, सर्विसेज आ गई, और 44 एडी है जिसके अंदर आपका प्रोफेशनल इनकम आ चुका है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे जो है बिजनेस एंड प्रोफेशन वाले कॉलम के अंदर अपनी इनकम दिखानी होती है। इसके अलावा लोगों की जो अदर इनकम होती है वो बैंक का इंटरेस्ट होता है, तो यहाँ पे आपको इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज का कॉलम देखने को मिल जाता है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो सबसे पहले आपका जितना भी सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट है वो यहाँ पे आपको इंसर्ट करना है। इसके अलावा आपका एफडी का जितना इंटरेस्ट है वो यहाँ पे आपको इंसर्ट करना है, और ये सारे फिगर्स आपको एआईएस स्टेटमेंट के थ्रू भी मिल जाते हैं। फिर अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे अगर आपको कोई फैमिली पेंशन मिलती है तो यहाँ पे आप उसको डाल सकते हैं। साथ में नीचे अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, अगर डिविडेंड मिलता है आपको, तो वो वाली इनकम भी आप यहाँ पे दिखा सकते हैं। इसके अलावा भाई कोई ऐसी इनकम है जिसका कोई डिस्क्रिप्शन अगर आप देना चाहते हैं तो यहाँ पे उस अमाउंट को इंसर्ट करके आप उस इनकम का एक डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। इसी तरह हम लोगों का यहाँ पे सैलरी का कॉलम हो जाता है। तो अगर आप बिजनेस एंड प्रोफेशन के साथ में अगर एक सैलरी एम्प्लॉयड भी है तो यहाँ पे आपको अपनी सैलरी की इनकम इंसर्ट करनी है। सैलरी के अंदर आपको जो है बारह महीने की जो भी आपको सैलरी मिलती है, अगर आपको फॉर्म सिक्सटीन इशू होता है तो उसके अंदर जितनी भी आपकी ग्रॉस सैलरी है वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। आपने राइट now जो है न्यू टैक्स रिजीम को चूज किया हुआ है तो यहाँ पे आपको एच आर ए वगैरह के बेनिफिट्स वगैरह नहीं दिखाई देंगे। साथ में केवल आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है पचास हज़ार रुपये तक की। प्रोफेशनल टैक्स के ऊपर कोई भी आपको डिडक्शन वगैरह नहीं मिलती है। इसके अलावा अगर आपने होम लोन ले रखा है तो आपको इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी का कॉलम यहाँ पे देखने को मिल जाता है। लेकिन आपने अगर न्यू टैक्स रिजीम चूज कर रखी है तो अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो उसके ऊपर होम लोन का जो इंटरेस्ट का बेनिफिट होता है वो आपको नहीं मिलने वाला है। लेकिन हाँ, अगर आपकी एक रेंटल प्रॉपर्टी है उस पर अगर आपने होम लोन वगैरह ले रखा है तो आप अपनी रेंटल इनकम डाल सकते हैं, कितना आप टैक्स पे करते हैं म्यूनसिपल पार्टी को वो आप डाल सकते हैं। और interest payable on the borrow capital, यानी जो आप ईएमआई पे कर रहे हैं उसके अंदर कितना इंटरेस्ट का कंपोनेंट है उसकी डिडक्शन आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। ये चीजें इंसर्ट करने के बाद में नेक्स्ट आता है हमारा डिस्क्लोजर और एग्जेम्प्ट इनकम का कॉलम। तो यहाँ पे आते हैं सबसे पहले financial particulars of the business. यहाँ पे आपको एड डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। तो हम लोगों ने जो बिजनेस एंड प्रोफेशन के अंदर इनकम दिखाई है उसी तरह यहाँ पे अगर आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन नहीं करते लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती है। जैसे कि मैंडेटरी अगर मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पे सन्ड्री क्रेडिटर्स बताने पड़ते हैं अपने बिजनेस के। अगर ऐसा कुछ भी नहीं है तो आप इसको जीरो भी रख सकते हैं। इसके अलावा आपकी कितनी इन्वेंट्री है, कितने आपके सन्ड्री डेटर्स है, कैश इन हैंड वगैरह कितना है, कितना आपका बैंक बैलेंस है थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो ये चीज़ें यहाँ पे आपको इंसर्ट करनी होती है। इसके अलावा अगर आपके पास में जीएसटी का नंबर है तो यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी जीएसटी की। तो यहाँ पे आपको एड डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है, अपना जीएसटी नंबर डालना है और उसके अगेंस्ट में आपने जितनी भी जीएसटी या रिटर्न्स के अंदर जो सेल बता रखी है बारह महीनों के अंदर, वो यहाँ पे सेल बेसिकली आपको बतानी है। और ध्यान रखिएगा ये जो सेल अमाउंट है आपने जो अपना प्रोफेशन और अपना बिजनेस के अंदर 44 एडी या 44 एडीए के अंदर जो दिखाया है उसके साथ में ये मैच होना चाहिए। लास्ट कॉलम आता है हमारा एग्जेम्प्ट इनकम का। अगर आपकी कोई लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी यहाँ पे मैच्योर हुई है, टैक्स फ्री कोई आपको अमाउंट वगैरह मिला है, इंटरनल फैमिली मेंबर्स के बीच में कुछ ट्रांसफर है, एग्जेम्प्ट इनकम है जिसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दी गई है। एग्रीकल्चर इनकम है लेस देन फाइव थाउजेंड रुपीज़, तो वो भी आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। ये चीज़ें इंसर्ट करने के बाद में नेक्स्ट कॉलम आता है हमारा डिडक्शन का। लेकिन हम लोगों ने न्यू टैक्स रिजीम यहाँ पे अडॉप्ट कर रखी है तो कोई भी आपको एटीसी एटीडी वाली डिडक्शन देखने को नहीं मिलती है। भाई ये प्रोसेस था यहाँ पे न्यू टैक्स रिजीम का। चलिए इसको हम हल्का सा चेंज कर लेते हैं। अगर मैं ओल्ड टैक्स रिजीम में जाना चाहता हूँ तो वापस मेरे को अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जाना है और यहाँ पे मैंने जो नो किया था मुझे सिंपली तरीके से येस करना है। मेरे को अपनी डेट ऑफ फाइलिंग बतानी है, कब मैंने फॉर्म टेन आई फाइल किया था, एक्नॉलेजमेंट नंबर डालना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वापस सारे फील्ड जो है डिसेबल हो चुके हैं। अब ओल्ड टैक्स रिजीम हमारे पास में आ चुकी है। तो अब मैं आपको मेजर चेंजेस बता देता हूँ कि यहाँ पे क्या क्या हो चुका है। बिजनेस एंड प्रोफेशन में जैसे हम लोगों ने फिगर्स डाले थे वो वैसे के रह, वैसे रहेंगे, उसके अंदर कोई भी चेंजेस वगैरह कुछ भी नहीं होने वाला है। इसके अलावा other sources, saving bank account का इंटरेस्ट हो गया, डिविडेंड इनकम हो गई, बैंक की एफडी का इंटरेस्ट हो गया, सब कुछ वैसा रहने वाला है। केवल जो सैलरी वाला कॉलम है उसके अंदर आप अपनी ग्रॉस सैलरी डाल सकते हैं, साथ में आपको जो एचआरए के बेनिफिट्स मिलते हैं, एलटी के बेनिफिट्स मिलते हैं, जो अलाउंसेस मिलते हैं, एग्जेम्प्ट अलाउंसेस मिलते हैं जो आपके फॉर्म 16 के अंदर होते हैं, वो अलाउंसेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसको आप अवेल कर सकते हैं ओल्ड टैक्स रिजीम में। साथ में अगर आपका प्रोफेशनल टैक्स डिडक्ट होता है तो ये कॉलम भी अनेबल हो जाता है, तो यहाँ पे भी आप अपना अमाउंट डाल सकते हैं ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर। इसके अलावा जो हाउस प्रॉपर्टी है, अगर आपने खुद की प्रॉपर्टी पे लोन ले रखा है जहां पे आप रहते हैं, तो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के ऊपर भी 2 लाख रुपए का इंटरेस्ट का डिडक्शन आप यहाँ पे अवेल कर सकते हैं। और यहाँ पे हम लोगों ने ओल्ड टैक्स रिजीम चूज किया है, इसलिए ये कॉलम यहाँ पे अनेबल हो चुका है। इसके अलावा भाई जो डिस्क्लोजर एग्जेम्प्ट इनकम है वहां पे भी कोई चेंजेस नहीं आएगा, वहां पे भी सारी इंफॉर्मेशन जो हम लोगों ने पहले डाली थी वैसे डिट्टो यहाँ पे रहने वाला है। इसके अलावा जो टोटल डिडक्शन है, पहले कुछ भी नहीं आ रहा था, लेकिन अब आपको सारे डिडक्शन देखने को मिल जाएंगे। आपको एटीसी देखने को मिल जाएगा, एटीडी हो गया, इसके अलावा अगर सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट है एटी डबल टी ए हो गया, जहाँ पे आपको दस हज़ार तक के डिडक्शन मिल जाती है। एनपीएस का आपके पास में डिडक्शन हो गया, डोनेशंस हो गई, तो जितनी भी डिडक्शंस होती है उन सभी के कॉलम्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। अब हमारा नेक्स्ट कॉलम आता है टैक्स पेड का, तो उसके अंदर भी कोई बदलाव नहीं होता है, चाहे आप न्यू टैक्स रिजीम के साथ जाओ, ओल्ड टैक्स रिजीम के साथ जाओ। यहाँ पे आपका जो भी टीडीएस वगैरह कटा होता है, सैलरी से कटा है, बिजनेस की इनकम पे कटा हुआ है, बैंक से कटा हुआ है, वो सारा टीडीएस यहाँ पे आपको दिखाई देगा। यहाँ पे बस आपको एक काम करना होता है, जो भी आपको टीडीएस यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना होता है और जो इनकम यहाँ पे दिखाई दे रही है वो आपने किस हेड के अंदर दिखाई है, कौन से हेड ऑफ the income में दिखाई है, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है। उसके बाद में भाई लास्ट में आता है आपका टोटल टैक्स लायबिलिटी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे न्यू टैक्स रिजीम चूज किया है, तो 7 लाख के इनकम के ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, क्योंकि पच्चीस हज़ार रुपये तक का मेरे को रिबेट मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे न्यू टैक्सेस में कोई भी आपको डिडक्शन वगैरह नहीं देखने को मिलती है। ओल्ड टैक्स की बात करो तो वहाँ पे आपको डिडक्शन देखने को मिलती है, लेकिन वहाँ पे ये 7 लाख की जगह 5 लाख रुपए की लिमिट है जहाँ पे कोई टैक्स नहीं लगता। तो ये सारी चीजें एंटर करने के बाद में आपको प्रोसीड बटन के ऊपर क्लिक करना है, ये आपको एक तरह से समरी बता देगा। टैक्स लायबिलिटी होगी तो यहाँ पे आप पे कर सकते हैं, अगर टीडीएस रिफंड है तो ये आपको दिखा देगा। उसके बाद में ये सिंपली आपको ITR 4 का जो ऑफिशियल फॉर्मेट होता है वो दिखा देता है, आप चाहे तो उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। और लास्ट में आपको प्रोसीड टू वैलिडेशन का बटन दिखाई देगा, जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे अगर कुछ भी एरर हुआ आपने जो आईटीआर यहाँ पे जो है ड्राफ्ट की है तो ये ऑटोमेटिकली आपको बता देगा, और जैसे उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे ये आपको वहां पे लेके जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा वैलिडेशन जो है बाकायदा पूरी तरह से सक्सेसफुल हो चुका है। आप कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे ई वेरीफाई करना है सिंपली तरीके से एक आधार ओटीपी डालकर, और आपकी आईटीआर यहाँ पे जो है सबमिट हो जाती है। भाई ये था पूरा स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस की कैसे आप न्यू टैक्स रिजीम या फिर ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर कैसे आप ITR 4 फाइल कर सकते हैं। अगर आप दोनों टैक्स रिजीम के बीच में कंफ्यूज है, पहली बार आईटीआर फाइल कर रहे हैं, तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा आपको एक प्रोफेशनल की डेफिनेटली यहाँ पे आपको एडवाइस और सर्विस वगैरह लेनी चाहिए। सारी सपोर्टेड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.